हेलो हेलो हेलो, नमस्कार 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 जी, स्वागत है आप सभी लोगों का PW IIT JAM CSIR NET YouTube channel पर। क्या हालचाल है आप सभी लोगों के? टारगेट iit jam 2025 जो सीरीज़ चल रही है उस सीरीज़ में आ, main group में हमने ऑक्सो एसिड्स पढ़ा था। आज हम उधर ही Bridge Bonding को समझेंगे, उसका अगला टॉपिक हम Bridge Bonding समझेंगे। main group में कुछ टॉपिक्स हैं जो कॉमन होते हैं, है ना, कॉमन होते हैं, मतलब कि आप कह सकते हो कि बोरोन पर भी लग रहा है तो एल्यूमिनियम पे भी रख रहा है, किसी और पे भी लग रहा है, यानी कि एक पर्टिकुलर ग्रुप की केमिस्ट्री नहीं है ये, ये सारों में ही कुछ ना कुछ एक कॉमन कॉन्सेप्ट है। जैसे कुछ कॉमन कॉन्सेप्ट होते हैं main group में, अगर मैं आ, बात करूं main group के कॉमन कॉन्सेप्ट्स की, है ना, तो कुछ कॉमन कॉन्सेप्ट्स होते हैं main group में, है ना, कुछ कॉमन कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो थ्रू आउट हम पढ़ सकते हैं, अलग अलग जगह भी पढ़ा दिए जाते हैं वो। जैसे कि भाई मान लो ये है वो कॉमन कॉन्सेप्ट, है ना, जैसे इनर पेयर इफेक्ट, ठीक है, इनर पेयर इफेक्ट आपके पास हो गया, क्लियर है, आपके पास हो गया ऑक्सो एसिड्स हो गया। अब जैसे ऑक्सो एसिड फास्फोरस का भी था, सल्फर का भी था, ऐसा नहीं है कि वो ग्रुप 15 की केमिस्ट्री है, ग्रुप 16 की केमिस्ट्री है। बैक बॉन्डिंग, है ना, बैक बॉन्डिंग ये आप केमिस्ट केमिकल बॉन्डिंग में भी पढ़ लेते हो, है ना, केमिकल बॉन्डिंग में ही पढ़ लेते हो। और बैक बॉन्डिंग के बाद एक Bridge Bonding भी होता है, है ना, Bridge Bonding होता है आपके पास, ठीक है, Bridge Bonding हो गया। उसके बाद कुछ और कॉमन कॉन्सेप्ट इस तरीके से होते हैं, ये आपने सुने होंगे सारे नाम, इनऑर्गेनिक के ही ये कुछ कॉमन कॉन्सेप्ट हैं, बेसिकली main group के ही पार्ट में रहते हैं, बट हम इन्हें केमिकल बॉन्डिंग में भी कंसिडर कर लेते हैं। एक्चुअली केमिकल बॉन्डिंग भी आप देखोगे तो main group का ही है, मतलब केमिकल बॉन्डिंग में आप क्या कर रहे थे, पी ब्लॉक एलिमेंट्स के ज्योमेट्री शेप वगैरह के बारे में बात कर रहे थे, तो वहां पर भी हमने ये चीज पढ़ी, डाइपोल मोमेंट, ठीक है। एक हाइड्रोलिसिस होता है, है ना, हाइड्रोलिसिस कैसे हमें पकड़ना है, अलग अलग चीज़ों का हाइड्रोलिसिस है थ्रू आउट, है ना, कोई भी चीज़ आप पढ़ रहे हो उधर उसका हाइड्रोलिसिस पढ़ लेते हो, मगर उस हाइड्रोलिसिस को एक कॉमन कॉन्सेप्ट के थ्रू भी हम पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो मैं आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, Bridge Bonding हम पढ़ने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूँ बैक बॉन्डिंग जो है वो आप लोगों ने देखी हो पहले, क्योंकि अभी मैंने इसी आ, महीने में I think पीछे ही बैक बॉन्डिंग की एक वीडियो डाली थी, है ना, बैक बॉन्डिंग की एक वीडियो डाली थी जो मिडनाइट सीरीज थी जैम की, उसके अंदर बैक बॉन्डिंग की एक वीडियो डाली थी। होता क्या है आइए समझते हैं। आज हम Bridge Bonding के बारे में बात करेंगे। कोई भी एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है, है ना, कोई एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है, सबसे पहले जो शुरुआत होती है केमिस्ट्री में और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, केमिकल बॉन्डिंग में, ऑक्टेट रूल हम कहते हैं। ध्यान से सुनना, दो मिनट सुन लेना।
ऑक्टेट रूल में हम ये कहते हैं कि भैया आप मॉलिक्यूल बनाओ, मॉलिक्यूल में जो सेंट्रल एटम का आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, मतलब कि सेंट्रल एटम की सराउंडिंग में, सेंट्रल एटम के आउटरमोस्ट शेल में आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन होने चाहिए जब वो मॉलिक्यूल बना रहा है। बट कुछ लोग ऑक्टेट रूल फॉलो करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं। नहीं करने वालों को कहा जाता है hypo as well as hyper valent species. Hypo मतलब ऐसे मॉलिक्यूल्स जो अपनी आउटरमोस्ट शेल में आठ से कम वैलेंस इलेक्ट्रॉन रखते हैं उसे हाइपोवैलेंट कह दिया जाता है। हाइपर मतलब जो अपनी आउटरमोस्ट शेल में आठ से ज्यादा वैलेंस इलेक्ट्रॉन रखते हैं उसे हाइपर वैलेंट कह दिया जाता है। हाइपर वैलेंट के लिए हमने क्या पढ़ते हैं भाई कि कंडीशंस क्या है हाइपर वैलेंट की, हाइपर वैलेंट कौन बन सकता है कौन नहीं बन सकता। अब हाइपोवैलेंट क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। अब कोई इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट अपनी मर्जी से तो है नहीं, कोई गरीब है तो वो थ्रू आउट क्या ट्राई करेगा, अपनी गरीबी को दूर करना। तो जो ये हाइपोवैलेंट स्पीशीज हैं या फिर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज हैं, ये ट्राई करते हैं अपनी डेफिशिएंसी को दूर करने की। अब ये कैसे कर सकते हैं, अगर मेरे पास पैसे नहीं हैं या फिर आ, तो मैं क्या कर सकता हूं, सबसे पहले तो मैं अपने ही पेरेंट्स से मांगूंगा जिनसे मेरा बॉन्ड बना हुआ है, जिनसे बॉन्ड बना हुआ है उनसे लेना मतलब बैक बॉन्डिंग करवाना। और तुम्हारे ही खुद से ही, मतलब कि एक मॉलिक्यूल ये है, एक इसी का ही दूसरा मॉलिक्यूल, उन दोनों के बीच में आ, लेना देना हो जाए तो Bridge Bonding कह देंगे। इसके बाद अगर कोई बाहर से बैंक से ले रहा है या फिर किसी बेस से ले रहा है, कोई इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है, वो बेस का काम क्या है, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करना, तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इलेक्ट्रॉन कम है इसके पास, तो बेस से ये ले लेगा। अब ऐसा करते वक्त ये स्पीशीज क्या कहलाएगी, लिविस एसिड कहलाएगी। तो ये ही चीजें हैं बेसिकली, बैक बॉन्डिंग होती है और Bridge Bonding भी होती है ना। जैसे कि भाई मान लो आपके पास कोई इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है, ध्यान से समझिएगा, अगर आपने ये टॉपिक पहले समझा हुआ है या नहीं समझा हुआ है, मगर अगर हम ध्यान से देखोगे तो समझ में आएगा। अगर कोई इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है तो वो क्या ट्राई कर सकता है, वो ट्राई कर सकता है बैक बॉन्डिंग का। वो क्या ट्राई कर सकता है, बैक बॉन्डिंग का, है ना। और वो ट्राई कर सकता है एक और क्या ट्राई कर सकता है, Bridge Bonding का। इसमें भी कंफ्यूजन हो रही होती है लोगों को कि बैक बॉन्डिंग हो रही है या Bridge Bonding हो रही है। देखो भाई, जैसे कि मान लो आपके पास ये है बी एफ थ्री है, है ना, एक आपके पास क्या है बी एफ थ्री है, है ना, एक आपके पास क्या है बी एफ थ्री मॉलिक्यूल है, ठीक है, इस तरीके से है। अब बोरोन के पास वैकेंट ऑर्बिटल है, सर हमें तो पता ही नहीं लगता वैकेंट ऑर्बिटल का। भाई सीधा सा हिसाब है, सेकंड पीरियड का एलिमेंट है ना, ये सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, इसके पास डी तो होंगे ही नहीं होंगे, बिल्कुल नहीं होंगे डी, है ना, टू डी तो एग्जिस्ट ही नहीं करता। सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, एस पी होते हैं और ये एस पी टू हाइब्रिडाइज है, एस पी टू हाइब्रिडाइज है तो एक पी बचा हुआ होगा, तो यहां पर एक पी सर जिंदा होगा, जाहिर सी बात है यहां पर एक पी जिंदा होगा। और ये रहे फ्लोरीन के पास क्या, लोन पेयर। अब यहां पर वही है, ये सिग्मा से पहले खींचेगा, खींचने के बाद जो खींची हुई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और इन लोन पेयर के बीच में क्या होगी, धक्का मुक्की।
इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन, और वो इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन फ्लोरीन को इंसिस्ट करेगी कि आप वापस से इसको डोनेट करो, इसे हमने कहा बैक बॉन्डिंग। तो ये जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज यहां पर थी, इसने अपने घर से, है ना, अपनी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को कम किया अपने घर से पैसे लेके। मैं ये नहीं कह रहा अब ये अमीर हो गया है, है ना, हाँ इसकी थोड़ी जरूरतें पूरी हो गई है। बैक बॉन्डिंग, bridge bonding कभी भी किसी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड पे अपन बेसिकली लगा रहे होते हैं, ये कभी भी उसको ऐसा नहीं है कि इलेक्ट्रॉन रिच बना देती है, ये बस उस कमी को, मतलब जो वो कमी है ना इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी है, उसको थोड़ा कम कर रही होती है, समझ रहे हो, मतलब जो गरीबी है उसको थोड़ा सा कम कर रही है कि भाई, है ना, दाल रोटी वाला काम कर रही है, ठीक है। उसके बाद अगर मान लो कोई बैक बॉन्डिंग ना शो कर पाए तो आपके पास अब जैसे एक मॉलिक्यूल है बी एच थ्री, है ना, एक मॉलिक्यूल है, इसको मैंने इस तरीके से लेट सपोज दिखाया, ये बी एच थ्री है, ये इसको मैंने इस तरीके से दिखा दिया, ये जस्ट आपको रिप्रेजेंट कर रहा हूं ताकि आप समझो, है ना, ये इस तरीके से मैं आपको दिखा रहा हूं, ठीक है, समझ समझाने के लिए इसको इस तरीके से बनाया है। अब आपको यहां पर वैकेंट ऑर्बिटल तो अभी भी है, यहां पर वैकेंट ऑर्बिटल तो अभी भी है, बट हाइड्रोजन, क्या हाइड्रोजन मदद कर सकता है? भाई हाइड्रोजन का बस में सिर्फ ये था कि भाई एक बॉन्ड बनवा लो, एक बॉन्ड बनवा लिया, अब तुम कहोगे जी हम तो गरीब हैं, या अब वो क्या कर लेगा, उसका जो काम था एक बॉन्ड था, उसने एक बॉन्ड बना लिया, उसके बाद तुम कितना ही कहो कि यार देखो जी थोड़ी और मदद हो जाए, वो कुछ नहीं कर पाएगा, उसके पास है ही नहीं। तो अब ये क्या कर सकता है अपनी डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए? तो एक और कॉन्सेप्ट निकल कर आता है, दैट इज bridge bonding, यानी कि डाइमराइजेशन करना, डाइमराइजेशन करना। तो अब ये जैसे दूसरा मॉलिक्यूल मान लो मैंने यहाँ पर ले लिया, ये मैंने दूसरा मॉलिक्यूल ले लिया, ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन है, ठीक है, ये भी बी एच थ्री है। मेरे को पता है इस मॉलिक्यूल में 120 डिग्री का ही एंगल है, ये बात ध्यान रखना, ये जस्ट दिखाने के लिए कि मैं आपको समझा सकूं bridge bonding, वो कर रहा हूं। अब क्या होगा, एक पल के लिए अगर आप इसको देखोगे, ये बी एच थ्री मॉलिक्यूल को देखोगे, तो यहां पर ये बोरोन भी क्या है, गरीब है, समझ रहे हो, ये बोरोन भी क्या है जी, गरीब है। मतलब कि अगर आप एक पल इसको देख रहे हो तो इसके पास ये दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ये दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन और ये दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ये दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही यहाँ पर है, ठीक है। और इसके पास भी यहाँ पर आप देख रहे हो इस बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन, इस दो में, इसमें दो, यानी कि बोरोन के पास छह छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। अगर इंडिविजुअली इंडिविजुअली दोनों को देखा जाए तो दोनों में से किसी का भी ऑक्टेट पूरा नहीं हो रहा, मतलब दोनों को मान लो किसी जगह जाने के लिए कुछ एक आ, ना, मतलब कि भाई आ, एक के पास शर्ट है, एक के पास पैंट है, है ना, और जाना है हॉस्टल में, क्या हो रही है, बढ़िया पार्टी हो रही है, समझ रहे हो, तो पहले वो कहेगा भाई तू मेरी पैंट ले जा, जा तू खाया, फिर वह वापस आएगा उसको देगा पैंट शर्ट, फिर वो जाएगा, समझ रहे हो। मतलब यही है यहाँ पर, ये अपने इलेक्ट्रॉन यहाँ पर डोनेट करता है, है ना, ताकि कुछ पल के लिए ये अपना ऑक्टेट पूरा कर ले। फिर ये अपने इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट करता है ताकि कुछ पल के लिए ये अपना ऑक्टेट पूरा कर ले, है ना। इस तरीके से ये बनता है, इस तरीके से ये बन रहा होता है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और यहाँ पर आपके पास बोरोन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, ये बन गया, ठीक है। अब आप एक बात ध्यान रखना, ये मोमेंटरली कंप्लीशन मतलब कुछ मोमेंट के लिए, ऐसा नहीं है कि ऑक्टेट पूरा हो ही गया। अगर आप इसका देख रहे हो तो फिर इसका ऑक्टेट पूरा नहीं हो रहा। अगर आप सोच रहे हो ना कि भाई बोरोन है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, बोरोन के ऑक्टेट कंप्लीट हो गया भाई, फिर इसका नहीं हो रहा, क्योंकि आपने इस जो ये बॉन्ड बना है, ये जो बॉन्ड बना है, अब इस बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन है आप मुझे बताओ। ये जो बॉन्ड बना है इसको ब्रिज बॉन्ड कह रहे हो आप, ये है आपका ब्रिज बॉन्ड, है ना। इसको क्या कह रहे हैं हम, ब्रिज बॉन्ड बना कह रहे हैं। इस बॉन्ड में मेरे भाई कितने इलेक्ट्रॉन है, इसमें चार इलेक्ट्रॉन तो नहीं है, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, ये दो ही इलेक्ट्रॉन के कारण बॉन्ड बना है। चाहे आप इसको ऐसा समझ सकते हो, ये बोरोन का ऑर्बिटल, ये हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन ने इसको दे दिया, एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया, चाहे आप ऐसे इसको समझ सकते हो। मतलब कि ये टोटल इलेक्ट्रॉन इस बॉन्ड में, इस ब्रिज बॉन्ड में टोटल इलेक्ट्रॉन की अगर मैं बात करूं तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दो इलेक्ट्रॉन हैं। इस बॉन्ड में कितने हैं, दो इलेक्ट्रॉन हैं। तो यहां पर हम इसको क्या कहेंगे कि ये वाला कौन सा बॉन्ड बन रहा है, ये three centre two electron bond बन रहा है। ये बात ध्यान रखना, कौन सा बॉन्ड बन रहा है, ये three centre two electron bond बन रहा है। इसे हम क्या बोल रहे होते हैं, बनाना बॉन्ड भी बोल रहे होते हैं। क्या बोल रहे होते हैं, बनाना बॉन्ड भी बोल रहे होते हैं। बनाना बॉन्ड बोलने की रीजन ये रहता है क्योंकि अपने आप को स्टेबल करने के लिए थोड़ा इस शेप में चला जाता है, समझ रहे हो, कुछ इस शेप में ये चला जाता है, इस शेप में ये पहुंच जाता है, है ना। यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, तो ये आपका बनाना बॉन्ड होते हैं। और इधर आपके पास क्या है, इधर अगर हम बात करें, यहाँ पर ये हाइड्रोजन यहाँ पर प्रेजेंट है और इस पूरे बॉन्ड में three centre two electron bond ही यहाँ पर है। अगर आपसे पूरे में पूछे, ये इसको आप क्या कह रहे हो, बी टू एच सिक्स कह रहे हो ना, ये यहाँ पर आपके पास आपने जो पढ़ा है उसके बी टू एच सिक्स पढ़ा है आपने अभी, तो ये बी टू एच सिक्स जो बनाया है आपने, ये ये बोरोन हाइड्रोजन हाइड्रोजन बोरोन और हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, ये रहा हाइड्रोजन, ये रहा हाइड्रोजन। अगर मैं बात करूं यहाँ पर, ये sp3 बताया जाता है, sp3 S sp3 बताया जाता है। हाँ, पहले ये sp2 था, मगर अब इसे sp3 S sp3 बोला जाएगा, ये बात ध्यान रखना। अगर मैं यहाँ पर बात करूं three centre two electron bond की, तो three centre two electron bond कितना होगा, दो बॉन्ड होंगे। और अगर मैं two centre two electron bond, sir ये क्या बोला है टू सेंटर, अरे two centre two electron bond आज तक जो हम पढ़कर आ रहे हैं वो टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन ही बॉन्ड था।
क्या यही तो कर रहे थे, ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन, फ्लोरीन के पास ये रहे, है ना, तो ये जो बॉन्ड बना एक सेंटर दो सेंटर और दो ही इलेक्ट्रॉन है, तो इसे two centre two electron bond कह रहे थे। तो two centre two electron bond तो भैया अपन पढ़ते ही आ रहे थे, उसमें तो कुछ नया है ही नहीं, समझ रहे हो मेरे भाई, उसमें तो हमने कुछ नया पढ़ा ही नहीं है, ये बात ध्यान रख लेना। तो अगर मैं two centre two electron bond की बात करूं तो ये कितना हो जाएगा, आठ यहाँ पर हो जाएगा मेरे भाई, कितना हो जाएगा, आठ यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। अब इस बी टू एच सिक्स में एक और चीज ध्यान रख लेना, इस बी टू एच सिक्स में, सॉरी आठ कह रहा हूं, आठ कहां से हो गया, चार, एक दो तीन चार, चार, चार बाई चार है ना, चार, ठीक है। अब एक चीज और ध्यान रख लेना, यहाँ पर क्लीवेज होता है इसका ना, ये टूटता है, cleavage of B two H six है ना। अगर हम बात करें यहाँ पर cleavage of B two H six, B two H six का तोड़ा जाता है इसको दो तरीके से, या तो एक आपके पास सिमेट्रिकल क्लीवेज हो सकती है, एक क्या हो सकती है, सिमेट्रिकल क्लीवेज है ना, सिमेट्रिकल क्लीवेज हो सकती है, ठीक है, और एक हो सकती है असिमेट्रिकल क्लीवेज, ठीक है, असिमेट्रिकल क्लीवेज, ये ध्यान रखना, ये भी अभी ऐड ही कर लो, है ना। हालांकि अभी बैक Bridge Bonding में मैं और बातें बताऊंगा, पर बी टू एच सिक्स के बारे में हम कुछ पढ़ रहे हैं तो उसके रिलेटेड कुछ बातें हम लिख लेते हैं ताकि वो हमें ध्यान रहे, है ना, ताकि वो रहे क्या हमें, है ना, थोड़ा ध्यान रहे। अब सिमेट्रिकल क्लीवेज बेसिकली कौन दे रहा होता है, बल्कि लीगेंड जो होते हैं जनरली वो सिमेट्रिकल क्लीवेज देखते हैं, और सीधा सीधा पेपर में ही आ सकता है। सिमेट्रिकल क्लीवेज में आपको जैसे कि एन आर थ्री हो गया, है ना, पी आर थ्री हो गया, है ना, एम ई टू एस हो गया, ये लोग बेसिकली देखे जाते हैं। असिमेट्रिकल क्लीवेज में आपके एन एच थ्री है ना, नॉन बल्कि लीगेंड है ना, यहाँ पर कौन रहेंगे, इसको हम लिखेंगे अलग पेन से, इसको हम लिखेंगे इस, ताकि क्योंकि हमें वो दिखाना है यहाँ पर। हाँ, इसको हमने लिखा नॉन बल्कि लीगेंड है ना, यहाँ पर हम ये क्या लिख रहे हैं, नॉन बल्कि लीगेंड है ना, जैसे एन एच थ्री हो गया, एन एच टू आर हो गया, एन एच आर टू हो गया। नॉन बल्कि लीगेंड जो है वो असिमेट्रिकल क्लीवेज। असिमेट्रिकल क्लीवेज कैसा होएगा भाई, ये होता है असिमेट्रिकल क्लीवेज, मतलब कि भाई बी एच टू और बी एच फोर अलग, ठीक है, ये असिमेट्रिक हुआ ना भाई, किसी चीज को एक अच्छी तरीके से नहीं बांटना, मतलब इक्वल तरीके से, अनइक्वल तरीके से बांटना, उसको हम असिमेट्रिकल क्लीवेज कहेंगे। सिमेट्रिकल क्लीवेज क्या कहेंगे, यानी कि आपने उस चीज को ऐसे बांटा कि दोनों को इक्वल इक्वल मिला, जैसे कि ये जो ग्रीन पेन से आपका क्या हो रहा है, असिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल क्लीवेज हो रहा है, तो ये रहा सिमेट्रिकल क्लीवेज ऐसा।
ये बी एच थ्री ऊपर, ये बी एच थ्री यहाँ पर, तो ये आपका सिमेट्रिकल क्लीवेज हो गया और ये आपका क्या हो गया मेरा भाई, ये हो गया असिमेट्रिकल क्लीवेज। आ रही है बात समझ में? असिमेट्रिकल क्लीवेज में अगर मैं प्रोडक्ट ढूंढ रहा हूं, इसके अंदर प्रोडक्ट कैसे बनेंगे, इसके अंदर प्रोडक्ट क्या बनेगा, इसके अंदर प्रोडक्ट होएगा जैसे बी एच टू अलग बनेगा, ठीक है, और एक बी एच फोर नेगेटिव होगा, और जो दो लीगेंड आएंगे, जो दो लीगेंड आएंगे मेरे भाई, वो इस बी एच टू के साथ जुड़ जाएंगे, ठीक है। अब क्योंकि सिमेट्रिकल क्लीवेज है, सिमेट्रिकल क्लीवेज में क्या होगा, बी एच थ्री और बी एच थ्री आधे आधे पार्ट में बट जाएगा। तो अगर मैं इसके अंदर प्रोडक्ट की बात करूं, इसके अंदर प्रोडक्ट की बात करूं, तो यहां पर दो बी एच थ्री आपको मिलेंगे, दो बी एच थ्री मिलेंगे और दोनों बी एच थ्री से लीगेंड क्या होंगे, कनेक्टेड होंगे, ये आपको मिलेगा। जैसे ये हाउस क्राफ्ट में आपको एक बॉक्स बना के एक चीज़ गिवन भी है, ये गिवन है आपके पास। जैसे मान लो मैं बी टू एच सिक्स के ऊपर ट्रीट करवा रहा हूँ एक बार क्या एन एच थ्री और एक बार मैं करवा रहा हूँ एन आर थ्री। तो यहाँ पर एक मतलब लिखी हुई है ये बिल्कुल, और एग्जाम में किसी भी दिन दिख सकती है, जैम में, नेट में, गेट में ये वाली रिएक्शन किसी भी दिन दिख सकती है, क्योंकि ये क्या है, हाउस क्राफ्ट में आपको गिवन है। ये जो है ये कैसे करेगा, ये असिमेट्रिकल क्लीवेज करेगा। ये क्या करेगा मेरे भाई, असिमेट्रिकल क्लीवेज करेगा, ये बात ध्यान रखना, असिमेट्रिकल क्लीवेज यहां पर करेगा, यानी कि ये किसको बांटेगा, B H two, B H two, ठीक है, साथ ही साथ एल टू और यहाँ पर ये positive and B H four. L two अब हमें पता ही है तो मैं एल का नाम ही लिख ले, एन एच थ्री का टू है ना, उसका नाम ही लिख लेते हैं एन एच थ्री टू, यहाँ पर पॉजिटिव और यहाँ पर आपके पास क्या है, बी एच फोर नेगेटिव। एक चीज जरूर ध्यान रखना, देखो अपन छोटी क्लासेस में ऐसा कर लेते थे कि कोई भी चीज को किसी भी तरीके से अपन पढ़ रहे हैं, जोड़ रहे हैं, ठीक है। अगर आप नेट गेट जैम के रिगार्डिंग पढ़ रहे हो, यानी कि अब आप थोड़ा आगे आ गए हो, समझ रहे हो। अब यहाँ पर रेफरेंस वाला गेम चलता है, आपने इलेवन ट्वेल्थ में जो पढ़ा ठीक है, अच्छी बातें हैं, वो सारी आपको हेल्प करेंगी, कॉन्सेप्ट हेल्प करेगी, बट आप अपनी मर्जी से आप एग्जाम्पल क्रिएट नहीं कर सकते हैं, है ना। हमें थोड़ी ना आदत हो जाती है कि सर एक डब्बा बना लेते हैं, इसको ये देखेंगे तो ये मिल जाएगा, ये देखेंगे तो ये मिल जाएगा। कुछ हद तक कुछ जगहों पे अभी भी चल जाएगा, वो जैम में फिर भी चल जाएगा, बट जब हम नेट गेट में जाएंगे तो पर्टिकुलरली हमें डिटेल में थोड़ा देखना पड़ेगा। आप एक आ, मतलब कि ये ना ऐसे नहीं कि ये ही थ्रू आउट हर जगह लगा दोगे। कहने का सार है जो एग्जाम्पल्स आपने देखे हैं, खासकर इस चैप्टर में, main group चैप्टर में, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के इस main group चैप्टर में जो एग्जाम्पल आपने देखे हैं, अगर वो आपको देखे हुए हैं आपने तो ही वो वाली चीज़ों को आपको कॉन्सेप्ट लगाना है। ऐसा नहीं कि आप एक सिंपल चीज आप खुद सोचोगे कि दूसरा मॉलिक्यूल भी ऐसा ही एग्जिस्ट करेगा। जैसे कि भाई मैं बोल रहा हूँ बी टू एच सिक्स बोल रहा हूँ, तो अब आप अपने आप इमेजिन नहीं कर लोगे कि बी टू एफ सिक्स भी ऐसा ही होगा, समझ रहे हो। बी टू एफ सिक्स ऐसा है नहीं है, है ना, बी टू एफ सिक्स है नहीं है, A L two F six है या नहीं है, A L two C L six है या नहीं है। तो अपने आप नहीं आप जोड़ोगे, आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, आप अपने आप एग्जाम्पल क्रिएट यहाँ पर नहीं कर सकते। कहने का सार ये है यहाँ पर, ठीक है। जैसे अभी आगे कई चीज़ें बताऊंगा अभी, उसमें आपको ये चीज़ों को समझ में आएगा। मान लो बी टू एच सिक्स है और ये एन आर थ्री है, तो ये क्या करेगा मेरे भाई, ये सिमेट्रिकल क्लीवेज करेगा। ये क्या कर देगा, सिमेट्रिकल क्लीवेज कर देगा, सिमेट्रिकल क्लीवेज कर देगा। और यहाँ पर आपके पास दो बी एच थ्री हो जाएंगे और उनके साथ एन एच थ्री बन जाएगा। और ऑब्वियसली ये लीगेंड है तो ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड ही बना रहा होगा। ये दो आपको प्रोडक्ट मिलेंगे। इसको थोड़ा इंपॉर्टेंट मार्क करके लिख लेना, ये थोड़ा काम की है। क्लियर है। अब बात आती है सर, ये जो Bridge Bonding की बात चल रही थी, है ना, ये जो Bridge Bonding की बात चल रही थी, तो Bridge Bonding किस में होगी या किस में नहीं होगी। तो ये सच बात तो ये है कि हम जिस लेवल पर खड़े हैं, खासकर नेट जैम गेट, इसमें पर्टिकुलर एग्जाम्पल टू एग्जाम्पल के थ्रू ही पता लग रहा होता है, है ना, कि इसके अंदर Bridge Bonding थी या नहीं थी, किसी के अंदर सॉलिड स्टेट में थी, किसी के अंदर वेपर फेज में थी, है ना, क्या चक्कर है उसके अंदर, है ना, अलग अलग उसमें होती है। बट एक आइडिया हम ले सकते हैं Bridge Bonding के कंडीशन के लिए, है ना, कि भाई कैसे हम यहाँ पर देखें, तो वो थोड़ा सा आपको हेल्प करेगा। कंडीशन फॉर Bridge Bonding, है ना, कंडीशन फॉर Bridge Bonding अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ तो कंडीशन फॉर Bridge Bonding मतलब उन एग्जाम्पल्स को, जो एग्जाम्पल्स एग्जिस्ट कर रहे हैं उन एग्जाम्पल्स को देखते हुए एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये कंडीशंस फॉलो होनी चाहिए। पहली बात तो वहां पर बैकबॉन्डिंग ना हो, अब्सेंस ऑफ बैकबॉन्डिंग हो, क्योंकि अगर बैकबॉन्डिंग हो रही है, अब्सेंस ऑफ बैकबॉन्डिंग हो और साथ ही साथ अब्सेंस हो स्टेरिक क्राउडिंग की, किसकी अब्सेंस हो, स्टेरिक क्राउडिंग की भी क्या हो, अब्सेंस हो, ये बात ध्यान रखना, वहां पर स्टेरिक क्राउडिंग भी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। जैसे मान लो मैंने एग्जाम्पल लिया है ना, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं यहां पर, है ना, मैं यहां पर एग्जाम्पल ले रहा हूं बी एच थ्री, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं बी एफ थ्री, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं बी सी एल थ्री, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं बी बी आर थ्री, ठीक है, क्लियर है अभी। अगर हम बी एच थ्री की बात करें तो बी एच थ्री के अंदर ना ही कोई बैकबॉन्डिंग है, यहाँ पर कोई बैकबॉन्डिंग भी नहीं है, यहाँ पर कोई बैकबॉन्डिंग भी नहीं है, और ना ही यहाँ पर स्टेरिक क्राउडिंग है, ना ही यहाँ पर क्या है, स्टेरिक क्राउडिंग है, यहाँ पर कोई स्टेरिक क्राउडिंग भी नहीं है। तो इधर आपका क्या है, Bridge Bonding क्या हो जाएगी मेरे भाई, पॉसिबल है। यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, Bridge Bonding जो है एग्जिस्ट कर रही है, Bridge Bonding यहाँ पर क्या होगी भाई, एग्जिस्ट करेगी। क्लियर है भाई, Bridge Bonding यहाँ पर होगी, ठीक है। अगर यही चीज मैं बात करूं बी एफ थ्री के लिए, बी एफ थ्री में क्या हो रहा है, बी एफ थ्री के अंदर बैक बॉन्डिंग ही प्रेजेंट है। यहां पर आपके पास क्या है, बैक बॉन्डिंग ही प्रेजेंट होती है और अच्छी खासी बैक बॉन्डिंग होती है। तो यहां पर कोई Bridge Bonding नहीं होगी, नो Bridge Bonding, ये बात ध्यान रखना, कोई Bridge Bonding यहां पर नहीं होगी क्योंकि बैक बॉन्डिंग वहां पर है। दूसरी बात, यहां पर भी बैक बॉन्डिंग है, इसके अंदर भी मैं बात कर रहा हूं, यहां पर भी बैक बॉन्डिंग है, है ना, यहां पर भी बैक बॉन्डिंग है, तो इधर भी आपका Bridge Bonding नहीं होगी, ये बात ध्यान रखना, कोई भी Bridge Bonding यहां पर भी नहीं होगी। क्लियर है भाई। अब बात करते हैं, मान लो ये है आपके पास, है ना, ये है बी बी आर थ्री और बी आई थ्री। अब देखो, अगर पहली बात सर बैक बॉन्डिंग की कंडीशन क्या होती है, बैक बॉन्डिंग की कंडीशन ये होती है भाई कि बॉन्ड आपका पोलर हो, ठीक है, बॉन्ड पोलर हो, एक के पास लोन पेयर हो, दूसरे के पास वैकेंट ऑर्बिटल। एक कंडीशन, पहली एक कंडीशन ये कि बॉन्ड पोलर होना चाहिए, दूसरी कंडीशन ये कि एक के पास खाली कटोरा यानी कि वैकेंट ऑर्बिटल हो और दूसरे के पास लोन पेयर हो। ये है बैक बॉन्डिंग की कंडीशन, जैसे कि यहां पर वैकेंट ऑर्बिटल हो और यहां पर क्या है, लोन पेयर है, ठीक है, तो ये बैक बॉन्डिंग हो गई है, ठीक है, ये है, ये है और यहां पर है। और अगर आपने बैक बॉन्डिंग को थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ा हो तो बैक बॉन्डिंग में ये भी है कि एक अच्छी बैक बॉन्डिंग होने के लिए आपका एक एलिमेंट सेकंड पीरियड का हो, दूसरा एलिमेंट सेकंड पीरियड का हो तो बहुत ही बढ़िया बैक बॉन्डिंग होगी, दूसरा थर्ड का हो तो भी बैक बॉन्डिंग होगी, जैसे यहां पर सेकंड और थर्ड है। और अगर आपका एक एलिमेंट सेकंड का है और एक फोर्थ का है ना, तो वहां पर नेग्लिजिबल हो जाती है बैक बॉन्डिंग, ठीक है। वहां पर क्या हो जाता है, मैं समझा रहा हूं कि बी बी आर थ्री और बी आई थ्री के अंदर Bridge Bonding होती है या नहीं, तो भाई इसके अंदर Bridge Bonding नहीं है, ये बात ध्यान रखना, नो Bridge Bonding इसके अंदर भी नो है और इसके अंदर भी नो है। अब सर मैं इसका रीजन कैसे समझूं कि किस वजह से नो Bridge Bonding है, कि यहां पर बैक बॉन्डिंग है इस वजह से ये नो Bridge Bonding है, या फिर यहां पर स्टेरिक क्राउडिंग है। भैया यहां पर स्टेरिक क्राउडिंग की वजह से ये नो बैक बॉन्डिंग है, मतलब नो Bridge Bonding है। अगर आप बैक बॉन्डिंग देख रहे हो यहां पर, तो बैक बॉन्डिंग यहां पर नेग्लिजिबल ही है। बैक बॉन्डिंग से पूछने गए कि भाई Bridge Bonding करवाएं, तो उसने कहा भाई देख लो अपना बैक बॉन्डिंग तो कुछ नहीं है, नेग्लिजिबल बैक बॉन्डिंग होती है, दोनों में ही नेग्लिजिबल बैक बॉन्डिंग होती है, मतलब ना बराबर बैक बॉन्डिंग है, क्योंकि ये सेकंड का है और ये किसका है, ये फोर्थ का है, है ना, ये सेकंड का है और ये फोर्थ का है, ये सेकंड का है और ये फिफ्थ का है, ठीक है। तो बैक बॉन्डिंग कोई आपको कहे कि इसमें Bridge Bonding है या नहीं है, आपने कहा नहीं है, फिर आप रीजन में ये मत बोल देना क्योंकि इसके अंदर बैक बॉन्डिंग है, इसके अंदर बैक बॉन्डिंग भी ना बराबर ही है। तभी तो ये एक बहुत शानदार लिविस एसिड होते हैं जिनकी गरीबी दूर नहीं हो पाएगी, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट रहेंगे तभी तो वो बैंक जा। अब सीधा मान लो मुझे जीन्स लेनी है, जब मैं चला जाऊं बैंक पे लोन लेने की, भैया मुझे जीन्स, अरे पहले मैं मांगूंगा अपने घर पे क्या जी पार्टी आ रही है, फेयरवेल पार्टी आ रही है, लो जी कुछ दो हैं, जीन्स लेके आनी है। फिर वो उधर से नहीं होगा तो भाई अपने रूममेट से, अपने दोस्त से कहीं से जुगाड़ करेंगे भाई कि अगले मंथ आपको दे देंगे, सीधा थोड़ी ना बैंक में निकल पड़ेंगे। तो अब ये जाएंगे बैंक में क्योंकि इनका कुछ नहीं हो रहा, इनका घर से भी नहीं आ रहा कुछ, ना ही इनका अड़ोसी पड़ोसी से कहीं आ रहा, ना बैक बॉन्डिंग आ रही है, ना Bridge Bonding आ रही है, इसीलिए ये एक अच्छे लिविस एसिड होते हैं। अगर आपसे कभी पूछा जाए इन सब में बी एफ थ्री सबसे कम लिविस एसिड है, ठीक है, सबसे कम लिविस एसिड है, ये बात ध्यान रखना। तो सर इसके अंदर ब्रिज बॉन्ड, ये नो Bridge Bonding क्यों लिखा, no bridge bonding because of steric crowding आप कह सकते हो, because of steric crowding, steric crowding की वजह से, है ना। देखो असल में तो ये आपका आ, क्योंकि देखो आप एक बात समझो, एक सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, एक फोर्थ पीरियड का एलिमेंट है, मतलब कि यहां पर ये सेकंड का बैठा होगा और ये फोर्थ के यहां पर बैठे होंगे, इस तरीके का ब्रिज बनना पॉसिबल नहीं है। आप बात को समझो, आपका ये छोटा एलिमेंट है, ये बड़ा एलिमेंट है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपको इधर ना कि भाई ये इधर बैक बॉन्डिंग हो रही होगी, बैक बॉन्डिंग भी उधर बिल्कुल कमजोर ही है। तो अभी हमने यहां पर क्या सीखा, अभी हमने जो सीखा, मैंने ये सीखा कि कोई भी बोरोन का हैलाइड Bridge Bonding शो ही नहीं करता, ठीक है। तो मैं यहां से एक स्टेटमेंट दे देता हूं, है ना, क्या, नन ऑफ, ये मैंने बात पकड़ी है, नन ऑफ बोरोन हैलाइड, क्या पकड़ी है मैंने, none of boron halide show bridge bonding. Boron का कोई भी हैलाइड Bridge Bonding नहीं शो करेगा, ये बात ध्यान रखना। बोरोन का हैलाइड कोई भी Bridge Bonding नहीं शो कर रहा होगा। साथ ही साथ एक और स्टेटमेंट भी हम यहां पर दे सकते हैं, कोई भी नन ऑफ, ये दो स्टेटमेंट याद रख लेना, आपको थोड़ा हेल्प ही करेगा। नन ऑफ एल्यूमिनियम हैलाइड, कोई भी एल्यूमिनियम हैलाइड जो है वो बैक बॉन्डिंग शो नहीं करता। नन ऑफ एल्यूमिनियम हैलाइड वो बैक बॉन्डिंग शो नहीं करता। अब वो बैक बॉन्डिंग, ये aluminium halide back bonding show नहीं करता, सर ये क्या चीज़ है, इसके बारे में बताओ। तो इसके बारे में भी अभी हम बताएंगे आपको। इसके लिए थोड़ा सा बैक बॉन्डिंग की तरफ अपने को जाना होगा, है ना, मतलब थोड़ा सा क्या, बस एक सेकंड का ही है वो। जैसे कि मान लो मैंने ये देखा ए एल एफ थ्री देखा, ठीक है, मैं क्या कह रहा हूँ, ये वाली स्टेटमेंट बता रहा हूँ, नीचे वाली, none of aluminium halide show back bonding, none of boron halide show bridge bonding. नीचे वाली स्टेटमेंट को समझ रहे हैं, ए एल एफ थ्री है, A L C L three है और A L B R three है, मान लो इसे हम समझ रहे हैं, अगर इसे ही पकड़ लिए तो हमें समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखो भाई क्या होता है इनमें से, मैं क्या कह रहा हूं कि एल्यूमिनियम का कोई भी हैलाइड बैक बॉन्डिंग नहीं शो करता। बैक बॉन्डिंग में एक बात तो ये आपको पता होगी कि अगर दोनों में से एक भी सेकंड पीरियड का नहीं है तो बैक बॉन्डिंग का नामो निशानी नहीं है। एक एलिमेंट तो सेकंड पीरियड का भाई मंगता ही मंगता है। समझ में आई बात?
तो अगर मैं A L C L three को देखूंगा तो दोनों थर्ड पीरियड के हो रहे हैं। A L B R three को देखूंगा तो एक थर्ड का है, एक फोर्थ का है, तो इधर तो बैक बॉन्डिंग पढ़ना ही बेवकूफी है। आ रही है बात समझ में? ये क्या है, थर्ड पीरियड का है, ये भी थर्ड पीरियड का है, तो यहां पर कोई भी बैक बॉन्डिंग होगी ही नहीं, नो बैक बॉन्डिंग। अगर मैं यहां पर थर्ड और फोर्थ का बताऊं तो यहां पर आपके पास, क्योंकि एक एलिमेंट सेकंड पीरियड का होना जरूरी है। तो सर इसके अंदर क्यों नहीं है मुझे बताओ, इसके अंदर मुझे बताओ क्यों नहीं है, थर्ड का है ये सेकंड का है, इसके अंदर बैक बॉन्डिंग क्यों नहीं है, इसके अंदर बैक बॉन्डिंग क्यों नहीं है? क्योंकि this is a ionic compound, ये एक आयनिक कंपाउंड है जी। ये क्या है, this is a ionic compound, ये एक आयनिक कंपाउंड है, दिस इज आयनिक कंपाउंड। तो इधर आप आयनिक कंपाउंड आप इसको कहोगे और यहां पर आप लिखोगे कि यहां पर कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, no concept of back bonding, back bonding and bridge bonding. ना ही बैक बॉन्डिंग देखोगे कभी, ना ही bridge bonding देखोगे। ये आयनिक कंपाउंड है, मतलब कि यहां पर जो नेचर है वो आयनिक नेचर ज्यादा है। और वो आप थोड़ा फजान रूल का आइडिया भी लेकर देख सकते हो। अगर इन तीनों में फजान रूल लगा दूं तो कोवलेंट करेक्टर किसका ज्यादा आएगा? कोवलेंट करेक्टर फजान रूल देखने के लिए क्या चाहिए? ज्यादा चार्ज चाहिए, छोटा कैटायन चाहिए, मोटा एनायन चाहिए। सब कुछ सेम है, एनायन बदल रहा है। कोवलेंट करेक्टर देखने के लिए ज्यादा चार्ज, छोटा कैटायन, मोटा एनायन, है ना, more charge small cation large anion, ठीक है। तो कैटायन और चार्ज तो सेम ही है, एनायन क्या है? ये C L B R, fluorine C L B R, B R बड़ा है तो कोवलेंट करेक्टर इसके अंदर क्या है? ज्यादा है। कोवलेंट करेक्टर इसके अंदर ज्यादा है मतलब आयनिक करेक्टर इसके अंदर कम है। इसके अंदर कोवलेंट करेक्टर कम है मतलब आयनिक करेक्टर ज्यादा है। इसी वजह से यहां पर कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता बैक बॉन्डिंग और bridge bonding का। दैट्स वाई यहां पर अगर हम बात करें आ, आपको कोई भी एल्यूमिनियम हैलाइड बैक बॉन्डिंग करता हुआ शो नहीं मिल करेगा। अब एल्यूमिनियम हैलाइड की अगर हम बात कर रहे हैं सर, बैक बॉन्डिंग तो आ गया, अब इसमें Bridge Bonding होती है। Bridge Bonding भी इसके अंदर A L two C L six के अंदर पाई जाती है। A L F three में वैसे ही नहीं पाई जाएगी क्योंकि ये आयनिक कंपाउंड है। Bridge Bonding की बात कर रहा हूं, Bridge Bonding की। अगर किसी भी शब्द का कोई कंफ्यूजन हो रहा हो तो उसको एक सेकंड पीछे जाकर सुन लेना। रिकॉर्डिंग का सबसे ज्यादा फायदा और सबसे ज़्यादा मेन जो मज़ा है वो यही है कि आपके हाथ में है, आप उसको जितनी देर दोबारा पीछे जाके सुनना है, आगे सुनना है, वो आपके हाथ में है। आपको दिख रहा है 40-50 मिनट की कोई वीडियो है, एक घंटे की वीडियो है, आपका अगर लक्ष्य क्लियर है कि इधर से सारी बातें समझ के निकलना है तो आप क्लियरली उससे समझ के ही निकलोगे, क्योंकि आप उसको रोक कर दोबारा सुन सकते हो, रोक कर दोबारा सुन सकते हो। ये फायदा होता है, है ना, ये फायदा होता है।
अब मैं क्या कह रहा हूं, Bridge Bonding की बात कर रहा हूं एल्यूमिनियम हैलाइड में। तो इसका एक कंपाउंड आपने बहुत देखा है और बहुत सुना होगा, A L two C L six. Sir यही क्यों देखा? क्योंकि भाई क्या है ना, A L, A L two F six आपने इसलिए नहीं देखा क्योंकि वो एक आयनिक कंपाउंड है, ए एल एफ थ्री वो करता ही नहीं है back bonding bridge bonding. A L C L three ने कर दी, A L B R three, A L, I three, ये लोग स्टेरिकली हिंडर्ड हो जाते हैं, इस वजह से ये लोग भी Bridge Bonding नहीं शो करते हैं। तो एल्यूमिनियम के इस कंपाउंड में आप देखते हो, और एक और कंपाउंड भी देखते हो, दैट इज आप एल्यूमिनियम टू सी एच थ्री का सिक्स, यहाँ पर भी देख सकते हो आप, यहाँ पर भी आपको डाइमर बनता हुआ दिखता है। दोनों को मैं बताता हूँ, दोनों को एक्सप्लेन करता हूँ, दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं, दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। जैसे ये एल्यूमिनियम है, एक एल्यूमिनियम है यहाँ पर, एक क्लोरीन यहाँ पर है, एक क्लोरीन यहाँ पर है, ठीक है। क्या ये डेफिशिएंट है, क्या ये गरीब है? बिल्कुल है जी, सौ प्रतिशत है, छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन रख रहा है, ये गरीब ही है। तो सर करवा दो बैक बॉन्डिंग, करवा दो। बैक बॉन्डिंग नहीं करवा सकते क्योंकि दोनों थर्ड पीरियड के हैं। तो अब क्या होगा, अब आपने इसका वैकेंट ऑर्बिटल बिल्कुल अलाइन करके दे दिया, ये आपने इसका वैकेंट ऑर्बिटल पूरा यहां पर अलाइन करके दे दिया। दूसरा मॉलिक्यूल आया, दूसरा मॉलिक्यूल आया, ये एल्यूमिनियम है, ये क्लोरीन है, ये वापस से क्लोरीन है, ये क्लोरीन है, और इसके पास भी क्या है, एक वैकेंट ऑर्बिटल यहां पर इसके पास भी है, ठीक है। अब आप मुझे बताओ क्या यहां पर Bridge Bonding होगी? बिल्कुल होगी। तो क्या ये दो इलेक्ट्रॉन ही जाएंगे? थोड़ा सा सोचो दिमाग लगा के, क्या ये अपने शेयर्ड इलेक्ट्रॉन ही जाएंगे? भाई आपको मान लो एक जरूरी कोई खर्चा करना पड़ रहा है, है ना, आपने कुछ पैसे जोड़े हुए हैं, है ना, चाहे उसको आपने एफडी करा रखी है, कहीं म्यूचुअल में डाल दिए, कहीं भी डाल दिए, कुछ जोड़े हुए हैं आपने पैसे, ठीक है, थोड़े बहुत, पाँच मतलब ये लगा लो आपने चालीस पचास हजार आपने रुपए जोड़े, धीरे धीरे कर करके जोड़े आपने चालीस पचास हजार रुपए। अब आपको, और आपने सेफली अपने पास एक बीस हजार रुपये और रख लिए, ठीक है, मतलब कि वो आपने जोड़े नहीं है अपनी जेब में, और एक जोड़ के आपने साइड में रख दिए, ठीक है, उसका कुछ सबमिट कर दिया उसको। अब आपको आपका फोन लेना है नया, तो अब आपने जो जोड़े हुए पैसे हैं उसको तोड़ोगे या जो खाली पड़े हैं आपके पास उनको दे के पैसे खरीद लोगे? ऐसे तो है नहीं कि यही जो जुड़ी हुई चीज है जाके उसको तोड़ दे भाई, है उसको तोड़ के ले आ भाई नया फोन ले आ, और ये वापस ये जो पहले वाले पड़े हैं इसको फिर से जोड़ दे जाके, है ना, ये तो बेवकूफ़ी होगी। यानी कि अगर किसी को शेयर्ड कोई इलेक्ट्रॉन है जो उसके शेयर्ड हैं, वो उस इलेक्ट्रॉन को क्यों तोड़ेगा जब उसके पास अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पड़े हैं? जब उसके पास अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पड़े हैं तो वो उस अपने शेयर्ड इलेक्ट्रॉन को क्यों बदलेगा, क्योंकि वो तो बॉन्ड ही बन चुका है। तो यहां पर क्या होगा भाई, ये लोन पेयर क्या करेंगे, डोनेट करेंगे यहां पर। सिमिलरली यहां पर भी लोन पेयर है और ये लोन पेयर यहां पर भी डोनेट करेंगे। क्या अब जो बॉन्ड बनेगा क्या यहाँ पर जो बॉन्ड बनेगा ये Al है, ये क्लोरीन है, ये क्लोरीन है, ये Al है, ये इधर Cl और ये Cl, यहाँ पर Cl और ये Cl। क्या मैं यहाँ पर कहूँ कि ये जो बॉन्ड गया है, ये जो बॉन्ड गया है, ये three centre two electron bond है? क्या ये three centre two electron bond है? ये three centre two electron bond नहीं है। अगर पूछा जाएगा ये क्या है, ये थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन है, कतई ही नहीं है, क्योंकि भाई दो इलेक्ट्रॉन इसके अंदर है ही है और इसके अंदर अब दो है। एक तरीके से ये कोऑर्डिनेट दिखता है, इस तरीके से दिखता है, क्योंकि भाई कोऑर्डिनेट का मतलब क्या है कि देने वाले ने ही सारे दिए हैं, शेयरिंग नहीं हुई है, तो यहां पर यही हुआ है, ठीक है। बेसिकली अगर इसको आपको बोलना होगा तो आप इसे क्या बोलोगे, आप इसे थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन बोल दोगे, थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन बॉन्ड बोल दोगे, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। ये पूरा बॉन्ड अगर आपसे पूछा जा रहा है, ब्रिज बॉन्ड पूछा जा रहा है, तो आप three centre four electron bond ही बोलोगे। बोलो जी यस और नो। अगर आपसे कोई कह दे कि मुझे यहां पर बता थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड कितने हैं, तो वो शून्य है, कोई भी नहीं है। हर bridge bond three centre two electron bond नहीं होता। समझ में आई बात? हर bridge bond three centre two electron bond नहीं होता। अगर यहां पर बात करें two centre two electron bond की, तो देखो चार तो ये है ही है, एक दो तीन चार। अब मैं अगर इसको देख रहा हूं, इस बॉन्ड को देख रहा हूं, सिर्फ ब्रिज को मत देखो, इस बॉन्ड को देख रहा हूं, तो ये वाला जो बॉन्ड है, ये वाला जो बॉन्ड है मेरे भाई, ये खुद अकेला भी तो टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन है भाई। ये इधर बना हुआ था, जैसे इस बॉन्ड को देखो, ये एक एल्यूमिनियम का इलेक्ट्रॉन होगा, ये क्लोरीन का, तो ये जो बॉन्ड बना हुआ है ये टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन है। सिमिलरली ये जो बॉन्ड बना हुआ है ये भी टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन है। और अब जो ये बॉन्ड बना है नया कोऑर्डिनेट बॉन्ड, इसने एक लोन पेयर के दो इलेक्ट्रॉन डोनेट किए, तो इस सेंटर में भी, इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन है, तो ये भी गिनती आप कर सकते हो, यानी कि एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, अगर आपसे पूछा जाए तो आप आठ बताओगे, ये बात ध्यान रखना। आ रही है बात समझ में? कितने बताएंगे भैया? आठ बताओगे आप A L two C L six. इनके बारे में आपको ये थोड़ी सी बातें ध्यान रखनी है। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा है कि बैक बॉन्डिंग और Bridge Bonding का कॉन्सेप्ट क्या है। बैक बॉन्डिंग है कि अपने फैमिली मेंबर से मांग लेना, Bridge Bonding क्या है, उसी का ही एक और जो आ, मतलब कि गरीब दोस्त है उससे कुछ जुगाड़ करना, जो उसके ही जैसा है, जो वही है, जो वही है उसका दूसरा मॉलिक्यूल जो है उससे ले लेना, ठीक है। अब इसके अंदर three centre two electron bond का केस आ जाता है, तो वो बात समझ लेना, जब अगर कोई ऐसा बॉन्ड बन रहा है, जब अगर कोई ऐसा बॉन्ड बन रहा है ए एक्स और ए, है ना, या फिर मैं इसको यहां पर ले लूं, है ना, यहां पर ले लेता हूं मैं इधर, जब कोई ऐसा बॉन्ड बन रहा है ए एक्स ए और एक बन रहा है ए एक्स ए, ठीक है, अगर इसके पास लोन पेयर है, अगर इसके पास इफ नो लोन पेयर, अगर लोन पेयर नहीं है इसके पास, पहले से लोन पेयर नहीं थे, मतलब बनाने से पहले ही लोन पेयर नहीं थे, तो ये जो बॉन्ड कहलाएगा वो three centre two electron bond कहलाएगा। और अगर इसके पास पहले लोन पेयर था, लोन मतलब बनाने से पहले इसने जो बॉन्ड लोन पेयर डोनेट कर दिया इसको, तो ये bond three centre four electron bond कहलाएगा। अगर अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है तो ये अपनी बॉन्ड की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देगा, ये अपनी बॉन्ड की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देगा। और अगर इसके पास अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, मतलब कि लोन पेयर है, तो ये अपनी शेयर्ड की गई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्यों देगा भाई, क्यों देगा? कहीं किसी को आप दोस्त बना रहे हो तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है पिछला दोस्त तोड़ के नया दोस्त बना रहे हो। अरे दोस्त, सिंपल दोस्त भाई, है ना, दोस्त भी होता है जीवन में। नहीं सर ये तो है ही कि पिछला बॉन्ड टूटेगा तभी तो नया बनेगा, है ना, ये तो ये तो हमारा वो है, है ना। अच्छा ये दोस्त कह रहा हूं भाई मैं, दोस्त है ना, तो ध्यान रखना शेयर्ड इलेक्ट्रॉन जब तक है, जब अनशेयर्ड नहीं है तो वो शेयर्ड के कारण एक दूसरे का ऑक्टेट पूरा करेंगे, अदरवाइज ये। अब दूसरी बात, ये मोमेंटरली कंप्लीशन ऑफ ऑक्टेट नहीं है। जैसे B2H6 और Al2Cl6 की अगर मैं अंतर देखूं तो यहां पर B2H6 में कुछ पल के लिए ही ऑक्टेट पूरा हो रहा था, मगर Al2Cl6 में ऑक्टेट यहां पर पूरा हो गया है। अब इस एल्यूमिनियम के ये दो इलेक्ट्रॉन, ये दो, ये चार और ये दो, दो चार छह और आठ, तो यहां पर अब ये भैया इसका ऑक्टेट पूरा हो गया। अब ये कुछ पल वाला खेल नहीं है, यहां पर इसका ऑक्टेट पूरा हो गया है, ये बात ध्यान रखना। एक और इसमें एग्जांपल अगर हम देखते हैं, एक और एग्जांपल अगर हम मान लो इसमें देखते हैं, वो क्या है आपके पास Al2CH3 का सिक्स है ना, Al2CH3 six हम एग्जांपल देख रहे हैं, तो वो क्या है ध्यान रखना। जैसे भाई किससे बना होगा ये, ये दो मॉलिक्यूल ऑफ AlCH3 से बना होगा, AlCH3 के थ्राइस से बना होगा। यहां पर ये एग्जिस्ट करता है ना, यहां पर एग्जिस्ट करता है। Al2Br6, Al2I6 generally नहीं देखे जाते हैं क्योंकि वो स्टेरिक क्राउडिंग ले आते हैं, है ना। ये भाई आप देखो ना, आप सोच रहे हो सर CH3 six exist कर रहा है, अरे आप CH3 सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, ठीक है, ये आपका थर्ड पीरियड का एलिमेंट है, ठीक है, ये सेकंड पीरियड का एलिमेंट है और उसके साथ छोटे छोटे हाइड्रोजन लगे हुए हैं, तो ये हिंड्रेंस लाएगा। जैसे ये एल्यूमिनियम हो गया, ये CH3 हो गया, अब यहीं पर ही आप ये एल्यूमिनियम है और इधर आयोडीन ब्रोमीन कंपेयर कर रहे हो तो वो आयोडीन ब्रोमीन कुछ इतना बड़ा है, ठीक है, मतलब इससे बड़ा होगा, इससे बड़ा होगा या नहीं होगा भाई, ये थर्ड का है, ये फोर्थ का हो गया, तो यहां पर ये बड़ा होगा इससे, इसलिए ये स्टेरिक हिंड्रेंस लेकर आते हैं, CH3 six exist कर जाता है, ठीक है। हालांकि ये सच्चाई है कि ये मॉलिक्यूल एग्जिस्ट कर रहा है, एक्सपेरिमेंटल चीज हमें पता है, तो ही हम इसके बारे में पूरा बातें कर पा रहे हैं। अब मुझे बताओ कि यहां पर three centre two electron bond बनेगा या two centre three electron bond बनेगा?
क्या बनेगा? एल्यूमिनियम। अब एक चीज समझ लेना भाई, ये 120 डिग्री का एंगल ना, इसको यार ठीक ही कर लो ना तुम थोड़ा सा ताकि कंफ्यूज ना हो। ये कुछ इस तरीके से है, सी एच थ्री है ना, कुछ इस तरीके से। ये 120 डिग्री का ही एंगल होता है, मतलब आप उसको उतना ही समझ के चलोगे जो जैसे नॉर्मल ट्राइगोनल प्लेनर पढ़ते थे आप, है ना। यहां पर वैकेंट ऑर्बिटल है मेरे भाई, ये वैकेंट ऑर्बिटल है, ये वैकेंट ऑर्बिटल यहां पर भी है, ठीक है। अब कार्बन के पास क्या लोन पेयर है? कार्बन के पास कोई लोन पेयर नहीं है, तो ऑक्टेट पूरा करने के लिए इस बॉन्ड के ही इलेक्ट्रॉन जा रहे होंगे, इधर जा रहे होंगे, और आपका जो मॉलिक्यूल बन रहा होगा वो ये बन रहा होगा इस तरीके से, ये आपका मॉलिक्यूल बन रहा होगा। और कृपया करके अब आप ये ना बैठे सोचने कि कार्बन के पांच बॉन्ड कैसे हो गए हैं, ये तो सी एच टू होगा। नहीं भाई, ये इसी तरीके से दिखता है, इसी तरीके से दिखता है, क्योंकि ये एक एक इलेक्ट्रॉन से बना हुआ बॉन्ड है। समझो, ये जो बॉन्ड है ये तो ठीक है, ये तो ठीक है, एक इधर चला गया, एक इधर चला गया, एक इधर चला गया। अब यहां पर जो ये बॉन्ड, ये वाला जो बॉन्ड जा रहा है आपका, इसमें दो इलेक्ट्रॉन थे ना, इसमें पहले दो इलेक्ट्रॉन थे ये वाले। अब इन दोनों के कार्बन का वही एक इलेक्ट्रॉन है यहां पर, यहां पर एक इलेक्ट्रॉन, यहां पर एक इलेक्ट्रॉन, इस तरीके से ये बट गया है। आप ये समझो, या फिर आप इस तरीके से समझना कि अगर दो इलेक्ट्रॉन यहां पर देख रहे हो तो वो उस पल यहां पर नहीं है। तो कार्बन के पास अभी भी चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही हैं, ये टू सेंटर इलेक्ट्रॉन बॉन्ड नहीं है। ये कौन सा बॉन्ड है? ये वाला बॉन्ड अगर मैं देखें तो इसमें टू इलेक्ट्रॉन है भाई, इस बॉन्ड में क्या है? टू इलेक्ट्रॉन है, three centre two electron bond है। इस टू में से एक जो इलेक्ट्रॉन है वो <coughs> एल्यूमिनियम का है और एक कार्बन का है। इस ये तो खाली था, ये तो ठन ठन गोपाल था भाई। अरे ये इधर देखो, इसको देखने से पहले इसको देखो, एल्यूमिनियम के पास तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन, एल्यूमिनियम के तीन आपने एडजस्ट कर लिए। अब ये दो इलेक्ट्रॉन ही तो बॉन्ड बना रहे हैं, तो आप ये मत समझना कि कार्बन के पास तो चार ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, यहां पर उसने पांच बॉन्ड बना लिए, वो चार ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन है भाई। आप बॉन्ड भी तो देखो, ये नॉर्मल बॉन्ड नहीं है जो पहले हर जगह दिख रहे थे, ये थ्री सेंटर में दो इलेक्ट्रॉन बॉन्ड है, यानी कि ये जो दो इलेक्ट्रॉन बॉन्ड है उसमें से एक ही इलेक्ट्रॉन कार्बन का है, तो एक इलेक्ट्रॉन ये रहा कार्बन का और तीन इलेक्ट्रॉन कार्बन के ये रहे, वो चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही यूज कर रहा है, पांच नहीं आए हैं अभी भी। केमिस्ट्री केमिस्ट्री ही है, एक्सेप्शन आ गया जी, एक्सेप्शन आ गया, लो जी खत्म कर दिया। ऐसे नहीं भाई, है ना, ये नहीं कह रहा एक्सेप्शन नहीं है, दुनिया भर के हैं भाई, मगर यहां पर आप समझ सकते हो जो चीज है वो सच्चाई है, ठीक है। C H three C H three. तो अगर मैं three centre two electron bond की बात करूं तो three centre two electron bond यहां पर कितने हो जाएंगे, वो दो ही रहेंगे। और अगर मैं two centre two electron bond की बात करूं तो वो कितने हो जाएंगे, अब ये बॉन्ड तो टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन नहीं है, है ना, एक ये वाला, ये वाला जो बॉन्ड है, एक दो तीन चार, ये तो है ही है। और जो ये कार्बन का ये वाला जो बॉन्ड बन रहा है, ये जो बॉन्ड बन रहा है, इसके अंदर भी तो दो ही इलेक्ट्रॉन है और दो ही सेंटर है। तो एक दो तीन चार, चार और तीन कितना, चार और तीन सात, सात और तीन कितना, ये तीन हाइड्रोजन जो बन रहे हैं, सात और तीन दस, यहां पर तीन हाइड्रोजन है तेरह, यहां पर कितना है सोलह, सोलह और ये तीन उन्नीस, उन्नीस और तीन बाईस, two centre two electron bond कितने बोले जाएंगे, बाईस बोले जाएंगे। ये बात ध्यान रखना, मतलब कि ये बॉन्ड भी गिने जाएंगे, ये बॉन्ड भी गिने जाएंगे, ये वाले, और CH वाले भी गिने जाएंगे। ये ये नहीं गिना जाएगा, ये Cl वाले में ही गिना गया था बस, क्योंकि यहां पर ये अब three centre two electron bond है, है ना। आ रही बात समझ में? इसमें कुछ कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर भी हैं जो आपको थोड़ा ध्यान ही रखना पड़ेगा। कुछ कॉम्प्लेक्स एग्जाम्पल जो बुक के हैं वो भी एक बार थोड़ा ध्यान रख लो। जैसे कि A L B H four का, ये अगर आपने देखा हुआ है मेरे भाई तो ही आप इसको टच कर सकते हो, अदरवाइज आप इसको नहीं टच कर सकते, ये ध्यान रखना। A L B H four three का स्ट्रक्चर क्या होता है, कुछ इस तरीके से होता है, ये इसका स्ट्रक्चर होता है, ये रहा। मैं फिर कह रहा हूं main group में अगर कोई कॉन्सेप्चुअल चीज आ रही है चलो ठीक है, मगर जो ऐसे कुछ अलग सा आ रहा है वो अगर आपने देखा हुआ है तो ही आप उसको टच कर पाओगे, अदरवाइज आप उसको नहीं टच करोगे। ये बात ध्यान रखना है ना, ये बात आपको थोड़ी सी ध्यान रखनी है। एक और एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं, एक और एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपके पास ये भी है Z R B H four का फोर और H G B H four का फोर, ये भी ध्यान रख लेना। अब यहाँ पर देखो सेम बी एच फोर ही है, जो बी एच फोर पीछे था वो यही है, बट यहाँ पर जो है तीन ब्रिज बनता है, मतलब एक ही बोरोन तीन ब्रिज का थ्रू जुड़ा हुआ होता है, ये बात ध्यान रखना। तो भाई ये पढ़ने के थ्रू, ये एग्जाम्पल अगर देखा हुआ है तो ही आपको पता लगेगा, है ना। इसीलिए यही थोड़ी वजह भी बनती है, कई लोग इसको छोड़कर जा रहे होते हैं, बट छोड़कर मत जाओ, चीजें पढ़कर जाओ, कुछ ना कुछ तो फायदा करेगी ही, कुछ ना कुछ तो जो है जी फायदा करेगी ही ये चीज। क्लियर है भाई, यहां तक कोई दिक्कत? जैसे ऐसा ही एक इसी एल्यूमिनियम बी एच फोर के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड एक पी वाई क्यू भी है। जैसे आपने यहाँ से देख लिया होगा कि एल्यूमिनियम के साथ बी एच फोर कैसे जुड़ा है और उनके साथ वो बी एच फोर कैसे जुड़ा है। तो अगर यहाँ पर अगर आप ये एग्जाम्पल देख रहे हो, that is the coordination number of aluminium Ion and the number of bridging hydrogen atoms, तो ये A L B H four four negative दिया हुआ है। अब ये वैसा नहीं है जैसा आ, उसके साथ था आपके डी ब्लॉक एलिमेंट के साथ, यहाँ पर ये इसी तरीके से ही रहेगा। यहाँ पर एल्यूमिनियम के साथ जैसा जुड़ता है वो वैसा ही जुड़ेगा, ये बात ध्यान रखना, इसी तरीके से ये जुड़ेगा, ये आपको थोड़ा सा क्या है ध्यान रखना है। वही बात है, ये अगर आपने देखी हुई है चीज़ें तो आपके लिए ये फ़ायदेमंद रहेगा, अदरवाइज़ आप इसमें थोड़ा सा सतर्क रहिएगा। यहाँ पर इसका आंसर क्या रहेगा भाई, कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ ही कोऑर्डिनेशन नंबर है और आठ ही यहाँ पर आपके पास क्या है, ब्रीजिंग हाइड्रोजन है, क्योंकि जो ब्रीजिंग हाइड्रोजन है वही कोऑर्डिनेशन नंबर यहाँ पर ऐड कर रहे हैं। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, इससे इतनी ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। बेसिकली एक कॉन्सेप्ट है Bridge Bonding जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को दूर करने में यहाँ पर आपका यूज़ हो रहा है, है ना, ये आपको यूज़ हो रहा है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को बेसिकली दूर करने के लिए, ठीक है। बैक बॉन्डिंग से कैसे ये डिफर कर रहा है वो यहाँ पर अपन ने थोड़ा सा समझा है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको जो वीडियो में जो जो बातें हमने की हैं वो आपको समी समझ आई हो, है ना। <clears throat> और ये भी उम्मीद करूँगा कि अगर कोई एक आधी छोटी छोटी चीज़ अगर दोबारा सुननी पड़े तो आप उसको बेझिझक दोबारा सुन सकते हो, ये आपको फ़ायदा ही करेगा, ठीक है भैया। इसी तरीके से अपना पढ़ते रहिए, है ना। अभी भी आपके एग्ज़ाम में जो है वो टाइम है लगभग, अभी हम सितंबर में हैं, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, है ना, जनवरी, ये चार महीने तो आपके पास सीधे सीधे हैं ही हैं, ठीक है। और उसके बाद पेपर है, ठीक है। अब जनवरी दिसंबर में लगा लो आप, थोड़ा सा सेमेस्टर का जोर रहेगा, सेमेस्टर की परेशानी रहेगी, बट फिर भी ओवरऑल आपके पास अभी अच्छा समय है। तो जो टॉपिक आपके पूरे हो चुके हैं उसको साथ साथ रिवाइज भी करते रहो, कॉन्फिडेंस रखो अपने ऊपर और अपनी खुद की इंडिविजुअल पढ़ाई के ऊपर भरोसा रखो। जो आपने पढ़ा है उस पर भरोसा रखो। इधर वो क्या कर रहा है, वो क्या पूछ रहा है, वो क्या बता रहा है, इधर ज़्यादा ज़्यादा एक आधा साथी रखो जिसके साथ पढ़ रहे हो, ज़्यादा ज़्यादा ग्रुपिंग में मत फंसो, है ना। एक आधा साथी रखो और बहुत ज़्यादा ग्रुपिंग में मत फंसो कि भैया वो सब क्या कर रहे हैं, मैं सब क्या कर रहा हूँ, उस तरीके में ना फंसो। अपनी खुद की पढ़ाई पे आपको भरोसा होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जो भरोसा है वो ही आधा काम करने वाला है। आपका खुद के ऊपर भरोसा, खुद की तैयारी के ऊपर भरोसा, ये आधा काम करने वाला है। किसी ने कितना किया है उससे हल्की फुल्की भी आपको टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। Thank you so much, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय, टेक केयर।